आइए जानते हैं एक रूम में अच्छे से बेड और ये अलमारी, ये एक बड़ा सा अलमारी और ये एक ये ड्रेसिंग टेबल कैसे अच्छे से एक रूम में बना सकते हैं। ये जो रूम है, ये जो रूम दिख रहा है ये बारह बाई बारह का रूम है। इसमें देखिए अच्छे से ये बेड, अलमारी और ये ड्रेसिंग टेबल को बनाया गया है। ये जो रूम है ये बारह बाई बारह का ये रूम है। ये जो बेड है ये बेड है छः बाई साढ़े पाँच का ये बेड है। ये छः फीट इसका लंबाई है और साढ़े चार फीट साढ़े पाँच फीट इसका ये चौड़ाई है। और ये जो जो साइड में ये जो साइड में दिख रहा है ये साइड टेबल है। इसमें इसमें दोनों साइड में लाइट लगेगा और इसमें ये दो दो ये ड्रावर चला है। देखिए इस तरह ये इसमें ये दो ड्रावर चला है, सामान आराम से इसमें रख सकते हैं। दोनों साइड में ये साइड टेबल बना है। इस बेड का ये जो हाइट है ये अट्ठारह इंच ज़मीन से इसका हाइट है, ज़्यादा ऊंचा नहीं है। इसमें बाद में स्पंज लगाने के बाद ये ज़्यादा ऊंचा हो जाएगा, इसलिए इसको अठारह इंच रखा गया है। और ये जो स्पंज लगेगा उसके बाद ये अच्छे से ज़्यादा ऊंचा नहीं होगा। और ये जो ये सिरहाने में जो दिख रहे हैं ये सब ये रेगजीन का कपड़ा है, ये सब ये रेगजीन है, गोल्डन, हल्का गोल्डन कलर है। और ये जो है पी वी सी का ये पट्टी लगाया गया है, इसको ये गोल्डन कलर ये भी है, इसको चिपकाया गया है सिलिकॉन से। इस तरह ये इसका ये सिरहाना बना है। इस तरह ये जो ये खिड़की लगा है, पाँच बाई चार का ये खिड़की है, पाँच बाई फीट बाई चार फीट का ये। और ये जो है अच्छे से एक ड्रेसिंग टेबल बनाया गया है। ये जो ड्रेसिंग टेबल देख रहे हैं इसका जो है ये लंबाई है ये आठ फीट लंबाई है और दो फीट इसका चौड़ाई है। और ये जो टाइल्स है ज़मीन से ऊपर इसका तैंतीस इंच हाइट है। और ये जो दिख रहा है ये शीशा तीन बाई तीन का ये मिरर लगा है। ये साइड में भी इसको सामान रखने के लिए बनाया गया है। इसमें ये चार बॉक्स बना है सामान रखने के लिए। इसमें देखिए ये एल वी आर कब्जा लगा है हाइड्रोलिक वाला, ताकि आराम से अच्छे से ये बंद होगा, धीरे धीरे आराम से अच्छे से बंद हो जाएगा।
ये जो है इसमें ये चार ड्रॉवर चला है, देखिए ड्रॉवर बनाया गया है, चार ये ड्रॉवर बनाया गया है इसमें आराम से। और ये जो है ये स्पेस है, ड्रेसिंग टेबल, यहाँ पे यहाँ पे ये टेबल रखा जाएगा, यहाँ पे बैठ के आराम से इसको टेबल रहेगा, तो यहाँ पे मुंह जो भी श्रृंगार करना हो कर सकते हैं। और ये इधर भी देखिए कितना अच्छे से इसको ये ड्रेसिंग टेबल बनाया गया है। और ये जो बोर्ड दिख रहे हैं यहाँ पे ये टी वी लगेगा, एल ई डी। यहाँ पे जो जगह है यहाँ पे एल सी डी लगेगा, इसलिए इसको देखिए ये केबल का तार और ये एक स्विच सॉकेट लगा है। ये जो है ये देख रहे हैं इस साइड में इसको राउंड किया गया है ताकि बाद में अगर आदमी आएगा तो इसको चोट वोट नहीं लगेगा, इसलिए इसको राउंड कर दिया गया कॉर्नर पे। और ये नीचे राउंड वाला एक पाया लगा है। इस तरह इस रूम को अच्छे से बनाया गया है। और ये जो देख रहे हैं ये जो अलमारी है वार्डरोब, ये जो अलमारी है ये सीलिंग टच अलमारी है। इसमें ये चार पल्ले का अलमारी है। ये ऊपर ये छोटा छोटा बॉक्स बना है, दो चार बॉक्स ऊपर है और चार ये पल्ला नीचे लगा है। ये जो है ये देखिए ये दो पल्ला एक एक खाने में दो पल्ला लगा है। इस तरह इसको ये पूरा बॉक्स में बांटा गया है। और नीचे जो है ये ड्रॉवर चला है, इसमें ये दो ड्रॉवर लगा है ताकि सामान वामान रखना होगा। इसमें ये पैसा वैसा आराम से रख सकते हैं। रखने के बाद इसको पल्ले को बंद कर देंगे। ये अंदर वाला ड्रॉवर लगा है। ये जो हैंडल देख रहे हैं ये दूसरा मॉडल का हैंडल है, इसको इस तरह खोल देंगे तो ये राउंड वाला हैंडल लगा है। इस तरह इसमें ये दो बड़ा सा ग्लास लगा है, ये बड़ा बड़ा दो ग्लास इसमें डोर के पल्ले में लगा है। और ये जो इसमें भी देख लेते हैं, ये देखिए ये ब्रैकेट लगा के कपड़ा टांगने के लिए पाइप लगा है, दो पाइप है, एक नीचे और एक ऊपर। इसमें छोटा छोटा कपड़ा आराम से टांग सकते हैं। इसमें भी ये दो ब्रैकेट लगा के पाइप लगा है कपड़ा टांगने के लिए। इस तरह ये रूम को अच्छे से एक रूम में सब अच्छे से बना सकते हैं। ये जो सीलिंग दिख रहा है देखिए फॉर सीलिंग हुआ है ये सब, ये इसको फॉर सीलिंग करके ये डेकोरेट किया गया है। इसमें पूरा ये पत्ती वाला लाइट लगा है और ये एल ई डी भी लगा है। देखिए अच्छे से इसको बनाया गया है, ये पूरा डेकोरेटिंग किया गया है फॉर सीलिंग को।
इस तरह हम ये रूम में, एक रूम में अच्छे से ये सब बना सकते हैं, बेड, अलमारी और ये ड्रेसिंग टेबल को।